हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे बुक्स एंड ई बुक्स अवेलेबल हैं, है ना। तो उसको लेने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। तो ये जो बुक्स अवेलेबल है ना, ये डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड है, है ना, इसलिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपका। लाइक सैंपल पेपर बुक्स हो गए आपके, आपके एमसीक्यू बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट कैटेगरीज में आपको ये बुक्स मिलेंगे, तो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा ये, है ना। ठीक है, तो सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। चलें, तो आज की वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तो आज की वीडियो में हम आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 10, that is wave optics का एक बहुत ही important topic that is Huygens principle, है ना। तो huygens principle में दो स्टेटमेंट बोले गए थे, है ना, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे आने वाले टॉपिक में उसका यूज आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड स्टेटमेंट है, लेकिन ध्यान से आप सुनोगे तो समझ में कहानी आएगी आपको। ठीक है, देखो ध्यान से, huygens principle का जो पहला स्टेटमेंट है यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, मैं बोलता हूं कि पहला पॉइंट क्या है, ठीक है। अच्छा सुनो मेरी बात को, ये टॉपिक huygens principle पढ़ने से पहले जो Previous Video है, जो मेरा वेव फ्रंट वाला था इंट्रोडक्शन, उसी में मैंने डिस्कस किया वेव फ्रंट, वो टॉपिक जरूर देखना, तब आपको ये वाला टॉपिक समझ में आएगा। ठीक है, चलो, तो huygens principle में पहला स्टेटमेंट क्या दिया गया कि जो आपका एक गिवन वेव फ्रंट होता है, है ना, तो जो भी आपका गिवन वेव फ्रंट होगा, उस गिवन वेव फ्रंट का हर पॉइंट एक न्यू सोर्स ऑफ डिस्टर्बेंस की तरह बिहेव करेगा। ठीक है, मैंने क्या बोला यहां पर देखो, पहला statement, every point on the given wave front called primary wave front act as a fresh source of new disturbance called as secondary wavelets, which travel in all direction with the velocity of light in the medium. ठीक है, ध्यान से मेरी बात को सुनना। आपके पास एक पर्टिकुलर वेव फ्रंट है, मान लो, है ना, एक सोर्स ऑफ लाइट है, उसके बहुत सारे वेव फ्रंट्स होते हैं डिफरेंट इंस्टेंट्स पर, तो आपके पास एक पर्टिकुलर वेव फ्रंट है, ठीक है, उस वेव फ्रंट में जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सारे पॉइंट्स एक न्यू सोर्स ऑफ, मतलब एक fresh source of new disturbance की तरह बिहेव करेगा। मतलब हम ये बोलेंगे कि वो जो आपका गिवन वेव फ्रंट है उसका हर पॉइंट एक नए सोर्स की तरह बिहेव करेगा। मतलब वो सारे पॉइंट्स भी अपने अपने वेव्स एमिट करेंगे और वो वेव उसी स्पीड से मूव करेगा इन ऑल डायरेक्शन जिस स्पीड से लाइट मूव करती है इन अ गिवन मीडियम, है ना। तो अब देखो यहां पर मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। देखो ध्यान से, जैसे मान लो आपके पास ये है source of light, actual source of light, ठीक है। अब ये मैंने पॉइंट साइज ले लिया, तो इसका जो वेव फ्रंट होगा वो स्फेरिकल होगा, तो मैंने उसका एक पार्ट ले लिया, नो डाउट ये आपका स्फेरिकल होगा, मैंने उसका एक पार्ट ले लिया, है ना। ये हमारा एक गिवन वेव फ्रंट है, एक इंस्टेंट पर वेव फ्रंट है। ऐसे बहुत सारे वेव फ्रंट्स होंगे आगे, इसके पहले भी होंगे वेव फ्रंट्स, है ना। तो किसी इंस्टेंट टी पर मान लो ये वेव फ्रंट है आपका, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये जो आपका गिवन वेव फ्रंट है इसे कहते हैं प्राइमरी वेव फ्रंट। क्या कहते हैं इसे हम लोग? Primary wave front, primary wave front, ठीक है। अब देखो ये जो आपका गिवन वेव फ्रंट है इसका हर पॉइंट, तो यहां देखो मैं कुछ पॉइंट यहां पर मार्क कर देता हूं, ये एक पॉइंट मान लो, ये एक पॉइंट मान लो, ये एक पॉइंट मान लो, इसका हर पॉइंट एक नए सोर्स ऑफ डिस्टर्बेंस की तरह बिहेव करेगा। मतलब हम ये मानेंगे कि अब ये भी एक सोर्स बन गया लाइट वेव का, ये भी एक सोर्स बन गया लाइट वेव का, ये भी एक सोर्स बन गया लाइट वेव का। तो मैंने तो यहां पर कुछ ही पॉइंट्स मार्क किए हैं, ठीक है, जबकि यहां पर यह है कि यहां पर जितने भी पॉइंट्स होंगे, ठीक है, वो बिहेव करेगा, वो एक्ट करेगा as a fresh source of new disturbance, है ना। और वो जो डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस करेगा, मतलब वो जो लाइट वेव प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, उसे कहते हैं सेकेंडरी वेवलेट्स, ठीक है। मतलब अगर हम इसकी बात करें तो ये अपना यहां पर खुद का लाइट वेव ट्रांसमिट करेगा इन ऑल डायरेक्शंस, ये भी अपना लाइट वेव ट्रांसमिट करेगा इन ऑल डायरेक्शन, ये भी अपना लाइट वेव ट्रांसमिट करेगा इन ऑल डायरेक्शन, हाँ है ना, ठीक है, आ रही है बात समझ में? ओके, तो ये तो हो गया इसका पहला स्टेटमेंट, हाँ है ना, ठीक है। नाउ जो दूसरा स्टेटमेंट है, है ना, उसको थोड़ा सा ध्यान से आपको पढ़ना होगा, ठीक है, और फिर मैं उसको पूरा एलैबोरेट करूंगा, मैं बेफिक्र रहना। देखो A surface touching these secondary wavelets tangentially in the forward direction at any instant give the new wavefront at that instant. This is called as secondary wavefront. ठीक है, अभी आपको यह पढ़ के समझ में नहीं आया होगा, है ना। अब जरा यहां पर देखना, ठीक है। अब देखो, मान लो ये किसी इंस्टेंट पर ये आपका गिवन वेव फ्रंट है, जैसे हम कह रहे हैं प्राइमरी वेव फ्रंट। ये जो वेव फ्रंट है ना, वो इस सोर्स का है वेव फ्रंट, ठीक है। अब देखो, इसका ये वाला पॉइंट है ना, एक सोर्स की तरह बिहेव करेगा, तो ये अपना लाइट वेव एमिट करेगा, उसे कहते हैं सेकेंडरी वेवलेट, जो लाइट वेव एमिट करेगा वो। अब मान लो किसी इंस्टेंट टी पर ये जो लाइट को लाइट वेव ट्रांसमिट करेगा, उसने मान लो इतना डिस्टेंस ट्रैवल किया है कि नहीं। मान लो ये डिस्टेंस कितना होगा, सीटी। आप बताओ, लाइट की स्पीड होती है सी, और मैंने ये कहा था कि ये जो लाइट वेव एमिट करेगा है ना, उसकी स्पीड वही होगी जो आपकी किसकी होती है, speed of light in any medium होती है। तो मैंने मान लिया कि ये एयर है या वैक्यूम है, तो वहां पर लाइट की स्पीड कितनी होती है, सी होती है, ठीक है। तो अब देखो, इन टाइम टी जो लाइट वेव ट्रांसमिट करेगा, ठीक है, वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा, सी इंटू टी, है ना, distance equal to speed into time, ठीक है। ये ऑल डायरेक्शन में है ना, हर डायरेक्शन में सेम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा इन टाइम टी, है कि नहीं, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर, मतलब ये अपना एक स्फेरिकल वेव फ्रंट बनाएगा, है कि नहीं। सिमिलरली ये भी अपना उसी इंस्टेंट टी पर ये भी अपना वेव फ्रंट बनाएगा, है कि नहीं। तुम देखो यहां पर भी रेडियस क्या रहेगा, सीटी। मैं बात कर रहा हूं एट इंस्टेंट टी, ठीक है, मतलब इन टाइम टी में यहां से जो लाइट वेव निकलेगी उस वो डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगी, सी इंटू टी। डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम, और सारे डायरेक्शन में एमिट करेगी ना, मतलब यहां पर इसका खुद का अपना एक स्फेरिकल वेव फ्रंट होगा इंस्टेंट टी पर, ठीक है। इसका भी आपका अपना वेव फ्रंट होगा इंस्टेंट टी पर, और ऑब्वियस ही बात है इस स्फीयर का रेडियस और इस स्फीयर का रेडियस सेम रहेगा। सिमिलरली ये जो आपका पॉइंट है इसका भी अपना एक वेव फ्रंट होगा, इसका भी अपना एक वेव फ्रंट होगा, है ना। यहां पर भी ये डिस्टेंस कितना होगा, सीटी, ठीक है। तो यहां पर ये जितने भी आपके पॉइंट्स हैं, ठीक है, सबका अपना खुद का एक वेव फ्रंट होगा। तो किसी इंस्टेंट टी पर जो इनके वेव फ्रंट्स हैं, उन वेव फ्रंट को अगर आप ज्वाइन करते हो एक सरफेस से, तो ये आपका एक और वेव फ्रंट मिल जाएगा ना इंस्टेंट टी पर। मतलब मैं ये कहूंगा आपसे कि मान लो t इक्वल टू जीरो पर ये वाला वेव फ्रंट है, तो t इक्वल टू टी पर जो अगला वेव फ्रंट होगा वो ये वाला वेव फ्रंट होगा ना। मतलब सेकेंड प्रिंसिपल से अपन को यह मालूम चल रहा है कि हर इंस्टेंट पर जो आपका वेव फ्रंट है वो किस किस लोकेशन पे है, ठीक है। तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर अब स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है। देखो, a surface touching these secondary wavelets, secondary wavelets कौन है? ये जो आपका स्फेरिकल वेव फ्रंट है ना, ये जो इसने वेव ट्रांसमिट किया है, ये आपका सेकेंडरी वेवलेट है, ये सेकेंडरी वेवलेट है, ये सेकेंडरी वेवलेट है आपका, हाँ है ना। तो इन सेकेंडरी वेवलेट्स को अगर आप किसी सरफेस से टच करते हो, ठीक है, tangentially in the forward direction, भाई टच तो यहां भी कर सकते हैं, लेकिन in the forward direction give the new position of wave front called as secondary wave front. तो ये हो जाएगा हमारा secondary wave front, secondary wave front है कि नहीं। मतलब ये जो आपका सरफेस मिला है टच करने के बाद, ये आपका नेक्स्ट वेव फ्रंट होगा एट इंस्टेंट टी, और ये किसका वेव फ्रंट है? इसका वेव फ्रंट है, हाँ है ना, क्लियर है। अब देखो, मान लो मैंने कहा कि इंस्टेंट आपका, मान लो ये तो आपका इंस्टेंट टी का वेव फ्रंट है, ठीक है। अब देखो, मान लो मैंने बोला instant two T, double time मान लिया मैंने, तो अब बताओ यहां पर और बड़ा सर्कल बन सकता है ना, यहां पर और बड़ा स्फीयर बनेगा, और बड़ा स्फीयर बनेगा, उनको ज्वाइन करोगे तो वो इंस्टेंट टू टी का होगा ना वेव फ्रंट, है कि नहीं। मतलब ये कि पहला प्रिंसिपल क्या बोल रहा है कि अगर कोई गिवन वेव फ्रंट है, उसका हर पॉइंट, ठीक है, एक नए सोर्स की तरह बिहेव करेगा, मतलब वो अपना खुद का वेव क्रिएट करेगा, ठीक है। अब यहां पर यह बोल रहा है, ठीक है, सेकंड प्रिंसिपल यह बोल रहा है कि किसी इंस्टेंट टी पर अगर हम उन सारे सेकेंडरी वेवलेट्स को ज्वाइन करते हैं एक सरफेस से, ठीक है, इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, तो वो हमें देगा सेकेंडरी वेव फ्रंट, ठीक है, एट दैट इंस्टेंट। मतलब हमें अब यहां पर ये देखो, ये आपका प्राइमरी वेव फ्रंट था, अब हमें इंस्टेंट टी पर अगला वेव फ्रंट मिल गया, है कि नहीं। तो बेसिकली हाइगन ने यह बताया कि कैसे वेव फ्रंट आगे बनते जाता है, यह बता रहा है वो, है ना। तो अब जरा स्टेटमेंट को देखो क्या बोल रहा है, a surface touching these secondary wavelets tangentially in the forward direction at any instant, वो इंस्टेंट टी है यहां पर, give the new wave front at that instant, this is called as secondary wave front. तो ये हमारा नया वेव फ्रंट आ गया, called as secondary wave front, हाँ है ना, ठीक है। तो ऐसे यहां पर वेव फ्रंट का प्रपोगेशन दिखाया, मतलब लाइट वेव का प्रपोगेशन दिखाया है in terms of wave fronts. Instant T पर वेव फ्रंट, मान लो टी इक्वल टू जीरो पे वेव फ्रंट ये है, टी इक्वल टू टी पर ये, t equal to two T पर मान लो ये, t equal to three T पर मान लो और ऐसा है कि नहीं। आ रही है बात समझ में आपको? ठीक है। तो ये हो गया आपका huygens principle, है ना, ठीक है। चलो तो जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। चलें, यहां पर अपना huygens principle ओवर होता है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा ना, है ना, वहां पर अपन को बात करनी है इसी वेवफ्रंट का, मतलब ये जो huygens principle है इन्हीं का इस्तेमाल करते हुए अब जो अगला वीडियो रहेगा वहां पर मैं आपको समझाऊंगा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट वेव, है ना, on the basis of wave theory, ठीक है। एक तो आपने डिस्कस किया होगा, मतलब पहले पढ़ा होगा reflection of light on the basis of what, ray theory, जहां पर angle of incidence equal to angle of refraction था, ठीक है। तो आपने एज अ रे में रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट देखा था और रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट भी देखा था आपने एज अ रे। अब यहां पर वेव थ्योरी के बेस पर रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन देखेंगे इन द नेक्स्ट वीडियोस, ठीक है। तो बस ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाना है, या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेस मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि यहां पर आपको कोई, आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहां पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में यही कहूंगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ को शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल पाए। Thank you.